जय भारत धन्वारत बहुत धन्यवाद सभापती जी आपने रेल बजट पे मुझे मेरी बात रखने का मौका दिया माने रेल मंत्री जी हमारे बीच में है आपकी एक योजना है आरार टी एस की जो मेरड तक चल रही है मेरी मांग है कि उसको बढ़ा कर साहरनपूर तक और इधर मेरे लोकसबा छेतर नगीना धामपूर तक की जाए एक बहुत बड़ी संक्या वहाँ से रोजगार के लिए दिल्ली आती है हमें बहुत फाइदा होगा इसके साथ ही मेरी ये मांग है कि नजीबाबाद से मुंबई के लिए एक ट्रेन चलाए जाए बहुत सारा हमारा कारोबार और वरकर जो है क्योंकि हम जहां नगीना से मैं आता हूँ लोकसबा छेतर से वहां वूड कवरिंग का एक बड़ा काम है और मेरा विश्वास है कि अगर ये करेंगे तो इससे रोजगार में भी बहुत बड़ा फायदा होगा तो मुंबई के लिए एक ट्रेन नजीबाद से चलाए जाए इसके लावा नगीना शोरा किरतपूर में और बिरिज बनाये जाए आपके समय में पास हुआ बजट नी लाग हुआ बजट जारी कर देंगे तो ये काम हो जाएगा मैं खुद वहां कहीं के घंटे फसा रहा ड्रबल ट्रेन आए तो देखे घंटे खड़ा होना पड़ता हमाने में लोग बड़े परशानते समय कमी आप जानते हैं तो मेरी आप से ये भी मांग है कि नगीना शोरा किरतपिर में और बिरिज बनाया जाए और काला खेडी क्रोसिंग जलालाबाद क्रोसिंग कि बिरिज के नीचे अंटर पास का रिर्मान करा जाए और नजेवबाद से नहीं दिल्ली के लिए सुबह के समय एक ट्रेन चला दी जाए मैं भी अक्सर आता हूं तो बहुत समय लगता है तो मेरी आप से मांग है दूसा साथ में नगीना रिल्वेस्टेशन की लंबाई बढ़ाए जाए ये तीन सो मिटर बढ़ाई जाएगी तो इससे एक फायदा यह होगा ट्रेन के कुछ डब्बे पीछे रहतें जंगल में तो मेलाए उतरती है तो सुरक्षा खत्रा रहता यह बहुत मैतपूर्ण विश है तो इस समय इसलिए मैं मांग करूंगा कि इसका तीन सो में ट्रेरिया बढ़ा देंगे नगीना का रिल्वेस्टेशन का तो फायदा होगा साथ साथ बारा तीन सो सताइस बारा दो सो उननतर चोदा दो 37 बारा जीरो बानवर चोदा जीरो चोदा चैसो नंचेस नंबर की जो ट्रेने हैं उनका इस्टोपी जगर मानने वर हमारे हैं हो जाए नगीना में तो बहुत फायदा हो जाएगा मेरी आप से ये भी आग रहा है कि जो रेल्वे में सवीदा करमी लगे उनको पर्मानेंट कर दे जाए वो हमसे मिलते हैं सिकायत करते हैं और मोदे रेल्वे में SCST के बच्चों को OBC के बच्चों को जो कमजोर वरके हैं जो सवीदा पे आपके आरोजगार मिलता तो उनको मेरी आप से आग रहे है कि इस पर काम किया जाए बैक लोग भरा जाए एक मांग देश भर की है रेल्मंतरी जी मुंबई में एक दार दार रेल्वे स्टेशन है बहुत चेते भूमी के बड़े नदीख है बहुत पूरे देश के दुनिया के लोग महां जाते हैं उसका नाम डाक्टर बाबसाम बेटकर के नाम पर किया जाए बहुत बड़ी मांगे साथ साथ रेल्वे के लोको पाइलट की जो है मानेवर 14,439 पत खा ली है बहुत रेल दुरगटना हो रहे है ज्यादा ज्यादा अगर लोको पाइलट के पत भरे जाएंगे तो लोको पाइलट पर दबाव कम होगा और उनकी सेवा सर्तों में अगर सुधार किया जाए तो ऐसा करने देल हास्वम कमी आएगी पहले सेश्टी के बच्चों को कोई पेपर रेलवे का होता था उडिसा जाए कहीं जाए तो पास मिलता था मानने वर वो सरकार में बंद कर दिया है आर्थी कुरू अगर ये काम भी हो जाए कि स्लिपर कोच बढ़ जाए तो भी बहुत लोगों को सफर में आसानी हो जाएगी आर्थी जिस्तिती बहुत लोग की अच्छी नहीं है इसका उधारनी है कि हमारे देश के प्रदानमंतरी बताते हैं कि पिचासी करोड़ लोग असी करोड़ थारिश डाने आपको मुझा नहीं इनुगे मुझे अंटेहल लेकिन आप उनसे नहीं पूसा ना आपका प्यार उनके बड़ती बना रहना चाहिये साथ साथ-सा एक मेरी बहुत बड़ी मांगी है यह धार्मी कास्ता जुड़ा परसन है और आप लंबे समय से रेल मंत्री हैं आज ही मुझे सुबह फोन आया पंजाब से जब उनको पता लगा किया रेल बजट पर चर्चा होगी और उनको पता लगा चंसेकर को मौका मिलेगा ये जालंदर से बनारस बेगमपुरा एक्सपेस चलती है माने और आपके जानकारी में भी होगी ये धार्मी कारेकर मोटा हमारा करें बनारस में सद्गुर अवदाजी महराज की जहनती पर मनुवर्ष समाप करें जी समाप कर रहा हूं दस दीस सेट्ट समाप कर दूँगा इसमें समस्या यह कि 50 लाग रुपा भी देते हैं से स्पेसल ट्रेन का लेकिन गंदग आप तो बीजेबी के लोग सब आस्था धरम की बात करते हैं तो जब कमजोर वर्गों के धरम की बात आती तो उनका भी सम्मान किया जाए यह हमारे गुर्वों का आदेश है और मैं आप से अग्रें करता हूं आपने मुझे मेरी बात रखने का मोका दिया सभापती जी मैं आपने धन्यवाद करता हूं और एल मंत्र जी मेरी बात पर गोर करें मुझे वरोसा मन्ये गुपाल जी ठागूर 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 मन्ये मुली शुरू करें सब